देखिए दोस्तों, पहले तो धारा 250 का केस जीतना बड़ा मुश्किल काम रहता है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति जो है, कोई भूमि स्वामी जो है, वह धारा 250 का केस जीत जाता है और उस आदेश के माध्यम से उसे उसकी ज़मीन का कब्जा नहीं मिलता है और उस आदेश के विरुद्ध अगर विपक्षी जो है वह अपील कर देता है, तो ऐसी स्थिति में जो ज़मीन का मालिक व्यक्ति रहता है वह काफ़ी परेशान हो जाता है। तो इन सभी बातों को आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं कि धारा 250 का केस अगर आवेदक जीत जाता है और अनावेदक अपील कर देता है तो ऐसी स्थिति में जो ज़मीन का मालिक है उस व्यक्ति को क्या करना चाहिए। तो ये सब कुछ आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने एक ग्राफ लिया है, ठीक है। यह एक ज़मीन है और इसका मालिक जो है वह यह है और यह व्यक्ति जो है इस ज़मीन पर अवैध कब्जाधारी है, ठीक है। अब क्या होता है कि इस व्यक्ति ने इस व्यक्ति के विरुद्ध, ठीक है, इस व्यक्ति के विरुद्ध तहसीलदार महोदय के समक्ष धारा 250 का केस पेश किया, ठीक है। अब इसने केस पेश करने के बाद में इस व्यक्ति ने तहसीलदार महोदय के समक्ष यह साबित कर दिया कि हाँ, इस ज़मीन पर या इस ज़मीन के किसी भाग पर इस व्यक्ति का अवैध कब्जा है और ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय ने इस व्यक्ति के आवेदन को, धारा 250 के आवेदन को स्वीकार भी कर लिया, ठीक है। अब देखिए, यह व्यक्ति जो है, अवैध कब्जाधारी व्यक्ति जो है, यह भी आसानी से कब्जा छोड़ने वाला नहीं है और यह क्या करेगा कि तहसीलदार महोदय ने जो आदेश पारित किया है उसके विरुद्ध उपखंड अधिकारी महोदय अर्थात SDM महोदय के समक्ष मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 44 के तहत प्रथम अपील पेश करेगा, ठीक है। अब यह व्यक्ति क्या करता है, अवैध कब्जाधारी व्यक्ति जो है यह क्या करेगा कि उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष जो अपील पेश करता है उस अपील के साथ में मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा बावन के तहत एक आवेदन पेश करेगा। अब धारा बावन क्या है, इसके संबंध में मैंने डिटेल में वीडियो बना रखा है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। फिर भी मैं आपको संक्षिप्त में बता देता हूं कि धारा बावन में इस प्रकार के प्रावधान दिए गए हैं कि अगर किसी भी न्यायालय के द्वारा या अधीनस्थ न्यायालय के द्वारा किसी प्रकार का कोई आदेश पारित किया है तो उसके अमल पर स्थगन किया जा सकता है। अमल पर स्थगन का मतलब क्या होता है कि जैसे तहसीलदार महोदय ने इस जमीन का कब्जा इस व्यक्ति को दिलाने का आदेश पारित किया, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय क्या करेंगे कि इनके अधीनस्थ जो है, जैसे राजस्व निरीक्षक है, ठीक है, राजस्व निरीक्षक है या पटवारी जो है, ठीक है, उनको निर्देशित करेंगे कि हमारे द्वारा जो है तहसीलदार के द्वारा इस प्रकार का आदेश पारित किया है कि इस ज़मीन का कब्जा जो है इस व्यक्ति को दिलाया जाए और इसको उस ज़मीन से हटाया जाए, ठीक है। तो इस प्रकार का जो आदेश इन्होंने पारित किया है उस आदेश का जो पालन होता है उसको अमल कहते हैं, ठीक है। और उस पालन पर स्थगन जो होता है वह धारा बावन में होता है कि ये अवैध कब्जाधारी व्यक्ति जो है यह एसडीओ महोदय के समक्ष आवेदन पेश करेगा धारा बावन का और इस प्रकार से बताएगा वहाँ पर कि तहसीलदार महोदय ने जो आदेश पारित किया है 250 के प्रकरण में वह गलत पारित किया है और उस आदेश के विरुद्ध श्रीमान अर्थात उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष इस अवैध कब्जाधारी व्यक्ति ने अपील पेश कर दी है और उस अपील के निराकरण तक धारा बावन मंजूर किया जाए, अर्थात तहसीलदार महोदय के आदेश का अमल रोका जाए। ठीक है, तो इस प्रकार से अमल को यह व्यक्ति जो है, अवैध कब्जाधारी व्यक्ति जो है, यह उपखंड अधिकारी महोदय से रुकवा सकता है। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि ये जमीन का मालिक जो है इसके लिए इस जमीन का कब्जा प्राप्त करने की प्रक्रिया और लंबी हो जाएगी, अर्थात और समय इसको लग जाएगा। अब ऐसी स्थिति में ये जमीन का मालिक क्या कर सकता है? तो देखिए, ऐसी स्थिति में जो जमीन का मालिक है इसको जैसे जानकारी होती है कि उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष इस अवैध कब्जाधारी व्यक्ति ने अपील पेश कर दी है, तो उस अपील के प्रकरण में इस जमीन के मालिक को तत्काल उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष अपने अधिवक्ता के माध्यम से या स्वयं के माध्यम से उपस्थित होना चाहिए। ठीक है, और उसमें जितना जल्दी हो सकता है उतने जल्दी तहसीलदार महोदय के समक्ष जो प्रकरण विचाराधीन था उस प्रकरण के रिकॉर्ड को बुलवाना चाहिए और एसडीओ महोदय के समक्ष जल्दी से जल्दी बहस करवानी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर इतना समय नहीं लगता है जितना समय जो तहसीलदार महोदय के समक्ष लगता है, इतना समय उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष नहीं लगता है, क्योंकि एसडीओ महोदय के द्वारा अर्थात उपखंड अधिकारी महोदय के द्वारा केवल वहाँ पर बहस सुनी जाएगी, वहाँ पर किसी प्रकार की कोई साक्ष्य एकत्रित नहीं की जाती है, न ही वहाँ पर किसी प्रकार का जवाब किसी से तलब किया जाता है, केवल वहाँ पर तर्क श्रवण किए जाते हैं, वहाँ पर बहस श्रवण की जाती है, सुनी जाती है। इसलिए उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष इस जमीन के मालिक को तुरंत उपस्थित होना चाहिए और वहाँ पर अंतिम बहस करवाने के बाद में उस प्रकरण का फैसला हो सकता है। ठीक है, और उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष जो फैसला होगा उस फैसले में जो धारा बावन का आवेदन मंजूर किया था उपखंड अधिकारी महोदय ने और स्थगन किया था, उस स्थगन को भी समाप्त किया जा सकता है। अब एसडीओ महोदय के द्वारा निर्णय भी कर दिया गया और निर्णय भी इस जमीन के मालिक के पक्ष में आ गया। ठीक है, जो तहसीलदार महोदय ने आदेश दिया था वही आदेश उपखंड अधिकारी महोदय ने यथावत रखा और उस आदेश को सही माना। तो ऐसी स्थिति में ये अवैध कब्जाधारी व्यक्ति जो है यह क्या करेगा, द्वितीय अपील जो है कमिश्नर महोदय के समक्ष पेश कर सकता है और वहां से स्थगन प्राप्त कर सकता है। ठीक है, और वहां पर भी इसी प्रकार से प्रक्रिया होगी जैसी कि उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष होती है, अर्थात यहां से भी जमीन के मालिक को नोटिस दिया जाएगा। ठीक है, लेकिन अगर ये अवैध कब्जाधारी जो है यह यहाँ से कमिश्नर महोदय से स्थगन प्राप्त कर लेता है धारा बावन के तहत, तो ऐसी स्थिति में जमीन के मालिक को तुरंत जितनी जल्दी हो सके इतनी जल्दी कमिश्नर महोदय के समक्ष न्यायालय में पेशी दिनांक पर उपस्थित होना चाहिए या प्रकरण को त्वरित निराकरण हेतु निकलवाना चाहिए और वहां पर अपनी अंतिम बहस करवानी चाहिए। और अगर कमिश्नर महोदय जो है इनके द्वारा तहसीलदार महोदय के आदेश को और उपखंड अधिकारी महोदय के आदेश को यथावत रखा जाता है। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में यह अवैध कब्जेदारी व्यक्ति जो है यह हाईकोर्ट में पिटीशन लगा सकता है। लेकिन अगर कमिश्नर महोदय ने जो है तहसीलदार महोदय के आदेश को निरस्त कर दिया और उपखंड अधिकारी महोदय के आदेश को भी निरस्त कर दिया, अर्थात दोनों आदेश को गलत माना कि इस ज़मीन के मालिक ने जो है अवैध कब्जा जो है इस व्यक्ति का साबित नहीं किया है और यह ज़मीन जो है इसको इस ज़मीन के मालिक को प्राप्त करने का अधिकार नहीं है, और ऐसी स्थिति में अगर इस अवैध कब्जाधारी व्यक्ति की अपील को, द्वितीय अपील को कमिश्नर महोदय के द्वारा स्वीकार कर लिया जाता है, तो ऐसी स्थिति में ज़मीन का मालिक जो है वह माननीय उच्च न्यायालय अर्थात हाईकोर्ट के समक्ष पिटीशन दायर कर सकता है और हाईकोर्ट में अगर यह साबित कर देता है कि हाँ वास्तव में इस ज़मीन का मालिक यह व्यक्ति है और इस ज़मीन पर इस व्यक्ति का अनुचित कब्जा है, तो ऐसी स्थिति में इस व्यक्ति को हटाए जाने का आदेश जो है हाईकोर्ट के द्वारा उपखंड अधिकारी महोदय या तहसीलदार महोदय को दिया जा सकता है। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।